हेलो दोस्तों, आज आपके सामने है 2023 का TVS Jupiter 110 cc BS6 OBD2 का नया क्लासिक, जो कि 5 मिलियन स्पेशल एडिशन मॉडल है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं इसकी नई on road price, mileage, features, top speed वगैरह आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। एंड ये जो कलर आपके सामने है ये है सिल्वर कलर। दोस्तों, अगर आप Prayagraj से हो और आपको TVS की कोई भी बाइक या फिर स्कूटर लेना है तो आप speed TVS showroom पर विजिट कर सकते हो। कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में दी है। तो शुरू करते हैं स्कूटर के फ्रंट से। तो ब्लैक कलर की आपको ट्रांसपेरेंट विंड शील्ड मिल जाती है, जिस पर आपको क्लासिक का स्टिकर दिया है। काफ़ी बढ़िया लगती है देखने में विंड शील्ड। हेडलाइट की बात करते हैं तो क्रोम पर आपको TVS की बैजिंग दी है। ऑल एलईडी हेडलैम्प का सेटअप मिल जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं एलईडी टेक लिखा भी है। नीचे की तरफ आते हैं तो TVS का थ्री डी लोगो मिल जाता है पियानो ब्लैक फिनिश में। दोस्तों, इसके साइड में आपको 5 मिलियन जुपिटर का स्टिकर मिल जाता है गोल्डन कलर में। एप्रन यहाँ पर पूरा फाइबर बॉडी का मिलता है, जिस पर आपको जुपिटर का स्टिकर दिया है डुअल टोन लाइन के साथ। एंड यहाँ पर आपको येलो कलर की लाइन देखने को मिल जाएगी। बाकी नीचे यहाँ पर थोड़ा सा एयर वेंट टाइप का डिज़ाइन दिया है। इंडिकेटर्स की बात करें तो वही आपको हेलोजन के मिल जाते हैं। एंड इन पर थोड़ा सा क्रोम टच भी दिया है, जिससे लुक काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। मड गार्ड की बात करते हैं तो कुछ इस तरह का मिल जाता है आपको। एंड ये जो मड गार्ड है दोस्तों, ये मेटल बॉडी का है, जिस पर आपको थोड़ा सा ब्लैक डिज़ाइन मिल जाता है, जो कि लुक को इन्हेंस करने के लिए दिया गया है। नीचे की तरफ आते हैं तो डायमंड कट में एलॉयज दिए हैं ब्लैक कलर में क्रोम टच के साथ, जो कि काफ़ी बढ़िया लगते हैं देखने में। बात करते हैं फ्रंट टायर प्रोफाइल की, तो 90 बाई 90 12 इंचेस के यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर देखने को मिल जाते हैं। फ्रंट ब्रेक की बात करें फ्रेंड्स तो 220 mm की आपको फ्रंट डिस्क ब्रेक मिल जाएगी। सस्पेंशन यहाँ पर टेलीस्कोपिक दिए जाते हैं, जिस पर आपको दोनों साइड रिफ्लेक्टर मिल जाएगा। कुछ इस टाइप का फ्रंट से लुक आता है। कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको फ्रंट लुक कैसा लगा। दोस्तों, यहाँ पर आपको मल्टी फंक्शन की पॉइंट मिल जाता है, तो यहीं से आप अपना फ्यूल लिड एंड सीट को ओपन कर पाओगे। बात करते हैं मीटर कंसोल की, तो फुली एनालॉग मीटर यहाँ पर मिलता है, जिसमें आपको इको एंड पावर इंडिकेटर के साथ malfunction and side stand की वार्निंग लाइट मिल जाएगी। ऊपर आपको इंडिकेटर डीपर लो फ्यूल की लाइट के साथ analogue fuel meter and speedometer मिल जाता है। साथ में आपको ओडोमीटर भी मिल जाएगा। पूरा डैश दोस्तों यहाँ पर आपको डार्क चॉकलेट ब्राउन कलर में मिलता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा मस्त लगता है देखने में। स्विचेस की बात करते हैं तो लेफ्ट में आपको अपर डीपर स्विच के साथ pass switch, indicator and horn की स्विच मिल जाती है। वहीं राइट साइड के स्विचेस की बात करें तो kill switch and self start का स्विच मिल जाएगा।
हैंडल बार के एंड पर आपको बार एंड्स भी मिल जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको एक यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी दिया जाता है, तो यहाँ पर आप अपना फ़ोन वगैरह चार्ज कर सकते हो। थोड़ा सा स्टोरेज स्पेस भी दिया है जिसमें आप अपना 1.5 लीटर का बॉटल आराम से कैरी कर सकते हो। एंड अब मैं आपको इसका बूट स्पेस दिखा देता हूँ। तो ये वाला जो रेड कैप आपको दिख रहा है फ्रेंड्स, ये स्कैनर पॉइंट है, तो कोई भी फॉल्ट वगैरह होगा तो आप यहाँ से स्कैन कर सकते हो। 21 लीटर्स की अंडर सीट स्टोरेज मिल जाती है, जो कि काफ़ी अच्छी स्पेस है। साइड बॉडी की तरफ आते हैं तो जुपिटर का थ्री डी लोगो मिल जाएगा पियानो ब्लैक फिनिश में। सेम वही स्टिकर है फ्रेंड्स येलो लाइन के साथ। एंड ये वाला जो साइड पैनल है ये भी आपको मेटल में ही मिलता है। फुट रेस्ट यहाँ पर रबर पैडिंग के साथ दिए जाते हैं दोस्तों, काफ़ी अच्छी बिल्ड है इनकी। एग्जॉस्ट की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको कैटालिटिक कन्वर्टर दिया है। एयर कूलिंग इंजन है दोस्तों, तो फ़ैन भी आपको मिल जाएगा। एग्जॉस्ट कुछ इस टाइप का है जिस पर आपको क्रोम में मफलर दिया है। एंड अब बैक प्रोफाइल की तरफ आते हैं तो ये ई ट्वेंटी मॉडल है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो। तो अब इसे आप फ्लेक्स फ्यूल से भी चला पाओगे। सिक्स लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिल जाएगा। टेल लाइट की बात करते हैं तो वही आपको हेलोजन की टेल लाइट मिल जाएगी हेलोजन इंडिकेटर्स के साथ। यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं है। बाकी नीचे आपको नंबर प्लेट की लाइट के साथ रिफ्लेक्टर दिया जाता है। बाकी यहाँ पर आपको ऊपर जुपिटर की बैजिंग मिल जाती है। मेटल का ग्रैब हैंडल है फ्रेंड्स, जिस पर आपको पिलियन कंफर्ट के लिए बैक रेस्ट भी दिया है, तो पिलियन कंफर्ट का भी ध्यान रखा गया है। सीट की बात करें तो यहाँ पर आपको डुअल टोन में चॉकलेट ब्राउन कलर में सीट मिल जाएगी लेदर फिनिश के साथ। एंड सीट कुशन भी काफ़ी अच्छा है। बाकी दोस्तों इधर के पैनल को भी आप चेकआउट कर सकते हो, सेम वही थ्री डी लोगो मिल जाता है। एंड अब बात करते हैं इसके इंजन की, तो इसमें आपको 109.7 सीसी का single cylinder four stroke two valve C V T I F I engine दिया है। 7.7 पी एस की मैक्स पावर मिल जाएगी 7500 आर पी एम पर। 8.8 एन एम का टॉर्क मिल जाएगा 5500 आर पी एम पर। सेल्फ के साथ यहाँ पर किक स्टार्ट भी दिया है। रियर सस्पेंशन की बात करें तो three step adjustable coil spring with hydraulic damper type के सस्पेंशन है। रियर टायर प्रोफाइल सेम है फ्रंट जितनी ही 90 बाई 90 12 इंचेस की। बाकी दोस्तों इधर भी आपको सेम वही पिलियन फुटरेस्ट दिया है। एंड दोस्तों सेफ्टी फीचर में आपको यहाँ पर side stand cut off feature भी दिया है। इस स्कूटर का कर्व वेट 109 केजी है। सीट हाइट आपको 765 mm की मिल जाएगी। ग्राउंड क्लियरेंस 163 mm का है। टॉप स्पीड दोस्तों लगभग आपको 90 से 95 किलोमीटर पर आवर तक की मिल जाएगी। एंड माइलेज आपको 45 से 50 के बीच में आराम से देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं प्राइसिंग की, तो complete on road price Prayagraj UP में इसकी one lakh ten thousand eight hundred rupees है। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।